ओम शांति। घर घर को मंदिर बनाना है। आपके घर से प्योर वाइब्रेशंस चारों ओर फैले। आप बन जाओ घर की इष्ट देवी, इष्ट देव। जहाँ पवित्रता है वहाँ सुख शांति है। पवित्र वाइब्रेशंस पाकर प्रकृति भी हमारी सहयोगी बन जाती है। प्रकृति बहुत मदद करने लगती है। पवित्र वाइब्रेशंस में तो जादुई प्रभाव है। आपके बच्चे भी आज्ञाकारी रहेंगे, आपका घर समस्याओं बीमारियों से मुक्त भी रहेगा। इसलिए अब भगवान की जो आज्ञा है, बच्चे पवित्र बनो, इस धारणा को हमें बहुत अपनाना है। देवियां तो पवित्र ही होती है ना। देखो देवी का चेहरा कितना भी सुंदर हो, किसी को भी देवी के मंदिर में जाके बुरी भावनाएं नहीं हो सकती। और अगर किसी को हो गई तो वो अपने को महापापी समझेगा। देवी के लिए मुझे बुरी भावना हो गई, मैं महापापी हूँ। देवियों के चेहरे से पवित्रता की झलक निकलती है। देवियों के नैनों से ममता की, प्रेम की छवि दिखाई देती है। तेज है उनके चेहरे पर। देवी अगर बोल दे, सोच लो, देवी अगर बोल दे तो वरदान मानेंगे ना लोग, कितना प्रसन्न हो जाएंगे कि देवी ने आज बोल दिया है। देवी तो चेतन हो गई थी आज, हम पे बहुत प्रसन्न थी देवी। तो आप घर की इष्ट देवी हैं, इष्ट देव हैं। पवित्र वाइब्रेशंस बनाएं। पति पत्नी के बीच में बहुत प्योरिटी होनी चाहिए। बोल में, व्यवहार में, साथ रहने में, कर्म में कहीं भी इम्प्योरिटी न हो, क्योंकि इम्प्योरिटी होने से योग भी नष्ट हो जाता है। खुशी भी तो नहीं रहेगी, क्योंकि हम भगवान की आज्ञा का पालन नहीं कर रहे हैं। तो बहुत एक निरा-, निराशात्मक फीलिंग हमें रहेगी अपने अंदर। भगवान की आज्ञा है, किसी मनुष्य ने आज्ञा नहीं दी, और उसके लिए हमें विधि विधान भी बता दिए कि तुम अपनी पवित्रता को इस तरह से आगे बढ़ाओ। संसार में जो लोग पवित्र रहते हैं, मैंने देखा बहुत लोगों को, हमारे भारत में एक धर्म है पारसी, उसमें बहुत लड़के लड़कियां ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। देखो बड़ी सुंदर बात है ना ये, उनके धर्म के लिए भी बहुत बड़ी शक्ति है ये, और हमारे देश के लिए बहुत बड़ी शक्ति। कुछ अच्छे सन्यासी भी ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, लेकिन वो अपनी वासनाओं को दबाते हैं। दबाने से क्या होता है? सुख नहीं मिलता, कहीं ना कहीं टेंशन रहती है, इच्छाएं बनी रहती हैं, वो इच्छाएं उन्हें परेशान करती हैं, वो इच्छाएं उनकी शक्तियों को नष्ट करती रहती हैं। फिर कई सन्यासी जड़ी बूटियों का प्रयोग करके कर्मेंद्रियों को शिथिल करते हैं, उससे भी कोई पवित्रता का बल नहीं मिलता। लेकिन बाबा ने हम सबको याद दिलाया, मैं परम पवित्र आत्मा हूँ। भोजन बनाते हुए इस संकल्प का बहुत अभ्यास कर जाओ, बहुत सुंदर बात रहेगी। देखो तीन बड़े फायदे होंगे इससे। ये जो प्रकृति है, भोजन भी तो प्रकृति से आया ना, ये हमारे वाइब्रेशंस को तुरंत ग्रहण करती है, very sensitive to our vibrations. आप मैं परम पवित्र आत्मा हूँ ये अभ्यास कर रहे हैं, प्रकृति में पवित्र वाइब्रेशंस समा रहे हैं, यानी भोजन में। जो उस भोजन को खाएगा उनका चित्त शुद्ध होगा, उनका क्रोध समाप्त होगा, उनको बहुत शांति अनुभव होगी। आप कुछ दिन तक इसको मंत्र की तरह धुन लगा दो ताकि आदत पड़ जाए। जैसे आप किचन में जाएंगे तो बस ये मंत्र चलने लगेगा, मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, मैं पवित्रता का फरिश्ता हूँ। कभी देखना पवित्रता के सागर से पवित्र किरणें आपके पूरे किचन पर पड़ रही हैं, सब्जियों पर, अन्न पर, सब पर पड़ रही हैं, सारा भोजन पावन हो रहा है। ये भोग हो गया आपके घर में। भोग रोज लगाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कम से कम एक बार रोज भगवान को भोग स्वीकार करा के ही भोजन खाएंगे। इससे आपके घर में बरकत बहुत होगी, सब कुछ बढ़ेगा और बहुत अच्छी अनुभूति होगी। बाबा ने कह दिया, बहुत सुंदर महावाक्य है। बाप अपने बच्चों को कभी भूखा नहीं रखेगा। क्यों? क्योंकि तुम बच्चे रोज बाप को भोग लगाते हो, तो बाप भूखा नहीं रहता तो बच्चों को भूखा कैसे रखेगा। कितना सुंदर राज है। अपने घर में पवित्र कर दो पूरा भोजन, पवित्रता से बनाकर भगवान को भोग लगाओ, अपने परम पिता को, अपने परम प्रियतम को भोग लगाओ, वो प्रसन्न होगा, आपके भंडारे भरपूर होंगे। दूसरा फायदा होगा, ये पवित्र वाइब्रेशंस आपके ब्रेन में जाएंगे, आपके ब्रेन को डिविनाइज करेंगे, दिव्य करेंगे। कुछ उसमें डैमेज हो गया वो रिपेयर हो जाएगा। ये पवित्र वाइब्रेशंस फिर पूरे घर में फैलेंगे, बड़ा आनंद आएगा और सबसे बड़ा फायदा होगा, आपका व्यर्थ समाप्त हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ आपको ने समझ लिया होगा, पूर्ण विश्वास हो गया होगा कि हमें परम पवित्र आत्मा के अभ्यास करने से कितने बड़े लाभ हैं। लाभ ही लाभ हैं, आनंद ही आनंद हो जाएगा और करना बिल्कुल सहज है। इसमें कोई ये शिकायत नहीं कर सकता टाइम नहीं है, मन भटकता है, ये भटकने की तो दवाई है, भटकेगा ही नहीं इससे। तो इस पर सभी माताएं विशेष रूप से जो भोजन बना रही हैं बहुत ध्यान दें। मेरी बात को आप समझ लेंगे, आपका कल्याण ही कल्याण होगा। लेकिन ये याद रखना है, ये भगवान को लगाने वाला भोग उस किचन में नहीं बन सकता जहाँ नॉन वेज बनता हो। अगर आप अलग बर्तन रख सके एक दो भी तो बहुत अच्छा होगा। बहुत शुद्धि के साथ आपको ये काम करना है। अपने किचन में अगर पानी को चार्ज करके आप छिड़क भी दें तो शुद्धिकरण भी हो जाएगा। इसका बहुत ध्यान देना है। कई घरों में लहसुन प्याज तो चलता ही है, माताएं पूछती हैं हम क्या करें, तो हफ्ते में एक दिन भोग लगा लो, कह दो सबको आज हम भगवान को भोग लगाएंगे। पहले हम भोजन बनाते हैं फिर आपका बनेगा। शुद्धिकरण करके पवित्र भोजन बनाएं और भगवान को भोग लगाएं। याद रखें, जो भी सुनते हैं, स्वयं भगवान जो पवित्रता के सागर हैं, वो ऐसा वैसा भोजन स्वीकार नहीं करता, वापिस हो जाएगा, जाएगा ही नहीं, ऊपर पहुंचेगा ही नहीं, स्वीकार ही नहीं होगा, आपको बल भी नहीं मिलेगा। इसलिए अपनी इनर प्योरिटी को बहुत बढ़ाएंगे और इसका प्रयोग भोजन पर, व्यवहार में, दृष्टि से बहुत अच्छा करेंगे। आप माता हैं तो आप एक अभ्यास कर लिया करो, दिन में 3 बार कर लिया करो कि मुझे इन सब को जो घर के लोग हैं पवित्र वाइब्रेशंस देने हैं। देखो बहुत सुंदर अनुभूति आपको होगी। बैठ जाओ, एक मिनट के लिए बैठ जाओ। घर में वो लोग हों या ना हों, भले ही काम पर गए हों, बच्चे स्कूल गए हों, मैं पवित्रता की देवी हूँ, इस संकल्प में अच्छी तरह, इस नशे में अच्छी तरह आ जाएं और मुझ आत्मा से पवित्र किरणें निकलकर उन सबको जा रहे। एक एक को देखो आत्मा, उसको पवित्र किरणें जा रही हैं 10 सेकंड, फिर दूसरे को 10 सेकंड, फिर तीसरे को 10 सेकंड, सबको 10-10 सेकंड पवित्र वाइब्रेशंस दे दो। आप देखना आपके घर में कितना सुंदर माहौल होता है। वंडरफुल फीलिंग आपको होगी। घर का माहौल बहुत पवित्र हो जाएगा और जहाँ पवित्रता है वहाँ शक्तियाँ बहुत रहती हैं। पवित्रता से ही योग बहुत अच्छा लगता है। पवित्र आत्माओं पे भगवान प्रसन्न रहता है, तो आपका घर निश्चित रूप से मंदिर बन जाएगा। ओम शांति।